पिंजौर नालागढ़ रोड पर model town colony railway overbridge के समीप ट्रक और कार की टक्कर में बाप बेटा घायल, पिंजौर हॉस्पिटल में एडमिट। हादसा बुधवार को हुआ था। घायल पिता ने बताया कि एक कार में सवार उसका बेटा जीरकपुर से बिलासपुर हिमाचल प्रदेश की ओर पिंजौर नालागढ़ रोड की ओर से जा रहे थे। तभी एक ट्रक ने ओवरटेक के चक्कर में कार को पीछे से टक्कर मार दी और कार घूमकर रेलवे ओवरब्रिज के पाइप में फंस गई और लटक गई। हादसे के बाद पिता को मामूली चोटें आई हैं, जबकि बेटा घायल हो गया है। दोनों घायलों को पिंजौर के सरकारी हॉस्पिटल में लाया गया था। घायल पिता तेजाराम ने बताया कि उसे मामूली चोटें आई हैं, जबकि बेटे को काफ़ी चोटें लगी हैं। घायल अवस्था में पिंजौर के बाद पंचकुला के सामान्य हॉस्पिटल में बेटे को रेफर किया गया है। खबर लिखे जाने तक पिंजौर पुलिस कार्रवाई में जुटी हुई थी। कार रेलवे ओवरब्रिज और ट्रक के बीच में फंसी हुई थी। वहीं हादसे के बाद ट्रैफिक जाम लग गया था। घटनास्थल पर आम आदमी पार्टी के जिलाध्यक्ष रंजीत उप्पल भी पहुंचे हुए थे। उन्होंने दोनों घायलों को अपनी कार में पिंजौर के अर्बन पॉलीक्लिनिक में पहुंचाया। इस हादसे की सूचना के बाद आप पार्टी के जिलाध्यक्ष रंजीत उप्पल ने ट्रैफिक इंचार्ज को भी सूचना दी थी। उन्होंने बताया कि रेलवे ओवरब्रिज के आसपास जो निर्माणाधीन है, पुलिस ड्यूटी लगाने की मांग पर जोर दिया है ताकि सड़क हादसों से बचा जा सके।